प्रिय मित्रों, जब हम कोई भगवान की पूजा करते हैं तो हम लोग पूजा के बाद देवी देवताओं की आरती उतारते हैं और आरती में एक आरती हम लोग गाते हैं कि कर्पूर गौरंग करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतंग हृदयारविंदे भवम भवानी सहितंग नमामि। हिंदू धर्म को मानने वाले श्रद्धालु मंदिर में हो या घर में दैनिक पूजा करते हो, विधि विधान से देवी देवताओं की आरती पूर्ण के बाद कुछ वैदिक मंत्रों का उच्चारण अवश्य करते हैं। सभी देवी देवताओं की स्तुति के मंत्र अलग अलग है, लेकिन जब भी यज्ञ या पूजा संपन्न होता है तो इसके बाद भगवान की आरती की जाती है और आरती के पूर्ण होते ही इस दिव्य और अलौकिक मंत्र को विशेष रूप से बोला जाता है। इस अलौकिक मंत्र के प्रत्येक शब्द में भगवान भोलेनाथ की स्तुति की गई है। इसका अर्थ होता है कर्पूर गौरंग, माने कर्पूर के समान गौर वर्ण वाले, करुणावतारम माने करुणा के साक्षात अवतार, करुणा के साक्षात मूर्ति, और संसार सारम समस्त सृष्टि के जो सार हैं, भुजगेंद्रहारम। इस शब्द का अर्थ होता है कि जो सांप के हार को रूप में धारण करते हैं और सदा बसंतंग हृदयारविंदे अभवम भवानी सहितंग नमामि। इसका माने हुआ कि जो शिव पार्वती के साथ सदैव मेरे हृदय में निवास करते हैं उनको नमस्कार है। अर्थात जो कर्पूर जैसे गौर वर्ण वाले हैं, करुणा के अवतार हैं, संसार के सार हैं और भुजंगों का हार धारण करते हैं, वे भगवान शिव माता भवानी सहित मेरे हृदय में सदैव निवास करें, उन्हें मेरा नमन है। आखिर आरती के बाद यही मंत्र हम क्यों बोलते हैं? किसी भी देवी देवताओं की आरती के बाद कर्पूर गौरम करुणावतारम निश्चित रूप से ही बोला जाता है। इसके पीछे बहुत गहरे अर्थ छिपे हुए हैं कि भगवान शिव की ये स्तुति शिव पार्वती के विवाह के समय भगवान श्री विष्णु जी के द्वारा गाई हुई मानी जाती है। ये माना जाता है कि भगवान शिव जी जो हैं श्मशान निवासी हैं, उनका स्वरूप बहुत भयंकर और अघोरी प्रवृत्ति वाला है। लेकिन ये स्तुति बताती है कि उनका स्वरूप जो है बहुत दिव्य और सुंदर है। भगवान शिव को सृष्टि का अधिपति भी माना जाता है।
वे मृत्यु लोक के देवता हैं और उन्हें पशुपतिनाथ भी कहा जाता है। पशुपति का मान्य हुआ कि संसार के जितने भी जीव हैं, मनुष्य सहित उन सब का अधिपति। ये स्तुति इसी कारण से गाई जाती है कि जो इस समस्त संसार का अधिपति है, वे हमारे मन में वास करे। शिव श्मशान वासी है जो मृत्यु के भय को दूर करते हैं। ऐसे शिव जी हमारे मन में शिव वास कर मृत्यु का भय दूर करें। तो बोलिए हर हर महादेव, हर।